इस वीडियो में हम PHYSICS की एक common problem the horse and the cart का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। सपोज़ एक CART रेस्ट पे है, जब उसका ड्राइवर चाबुक मारता है घोड़े को तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन होता है कि घोड़ा CART को पुल कर रहा है फोर्स F1 से आगे की तरफ, और न्यूटन के तीसरे लॉ के मुताबिक CART भी HORSE को उसी फोर्स से पुल करेगा बैकवर्ड डायरेक्शन में, जो यहाँ पे F2 से दिखाया गया है। तो स्टूडेंट्स का क्वेश्चन ये है कि सम ऑफ जो फोर्सेस जो रहता है वो ज़ीरो है, तो, तो CART आगे की तरफ एक्सेलरेट क्यों करता है? इसका सोल्यूशन ये है कि पहले हमने सिस्टम को डिसाइड करना है कि हम HORSE को सिस्टम लेंगे या CART को सिस्टम लेंगे या CART और HORSE को टुगेदर सिस्टम लेंगे। दूसरा हमने ये देखना है कि जितनी भी फोर्सेस उस सिस्टम पे लगती हैं उन तमाम को कंसीडर करना है। सपोज़ हम HORSE को सिस्टम लेते हैं, अब HORSE पे लगने वाली सारी फोर्सेस हमने देखनी है। तो F2 लग रहा है बैकवर्ड डायरेक्शन में, CART लगा रहा है F2 force, road push कर रहा है HORSE को फोर्स P से, क्योंकि HORSE भी रोड को जो है वो पुश कर रहा है, तो उसका फॉरवर्ड कंपोनेंट F है। अगर F ग्रेटर है F2 से तभी HORSE आगे चल, मूव होगा, तो net force F minus F two है और एक्सेलरेशन इस फोर्स का divide by mass of horse. Gravity का यहाँ पे कोई कंपोनेंट फॉरवर्ड नहीं है, इसलिए हम वो कंसीडर नहीं करते। अब देख लीजिए CART, CART पे एक्ट होने वाले फोर्सेस, एक तो F1 है जो HORSE लगा रहा है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, दूसरा ग्राउंड वैसे ही लगा रहा है फोर्स Q, और उसका बैकवर्ड कंपोनेंट F डैश है। तो टोटल फोर्स उस पर जो एक्ट हो रही है वो F1 माइनस F डैश है, तो एक्सेलरेशन इसी फोर्स का divide by mass of cart. अब जो ये फोर्सेस हैं F एंड F डैश, ये सेल्फ एडजस्टेबल है और इस तरह एडजस्ट कर लेते हैं आपस में कि इन दोनों का एक्सेलरेशन बराबर हो जाता है, HORSE का भी और CART का भी, और ये एक साथ चलते हैं। रिमाइंडर आप याद रख लिए कि एक सिस्टम आपने डिसाइड करना है और इस सिस्टम में तमाम फोर्सेस आपने कंसीडर करनी है।